आज हम बात करेंगे खीरा खाने के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, खीरा खाने का सही तरीका क्या है, एक दिन में कितना खीरा खाना चाहिए, कड़वा खीरा शरीर में जाकर क्या करता है और खीरा खाने के तुरंत बाद क्या नहीं खाना चाहिए, खीरा खाने का सही समय क्या है ताकि इसे खाने के बाद पेट में भारीपन, इंडाइजेशन, ब्लोटिंग जैसी दिक्कत ना हो। खीरा जिसे इंग्लिश में cucumber के नाम से जानते हैं, इसका scientific name कुकुमिस सैटिवस है। खीरा एक ऐसा फल है, जी हाँ, खीरा एक सब्जी नहीं बल्कि फल है जिसे खाने से कई तरह के health benefits मिलते हैं। ज़्यादातर लोग खीरे का सेवन तो करते हैं, लेकिन उन्हें इसके फ़ायदे, नुकसान, खाने का सही तरीका, खीरा कड़वा क्यों होता है, इन सब बातों के बारे में जानकारी नहीं होती। तो बस आज की इस वीडियो में हम इन सब बातों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले खीरे के फ़ायदे जान लेते हैं। जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं, खीरा उनके लिए एक अच्छा विकल्प है। खीरे में कैलोरी की मात्रा काफ़ी कम होती है। 100 ग्राम खीरे में लगभग 15 कैलोरी होती है, यानी आप 300 ग्राम खीरे भी खा लेते हैं तो केवल 45 कैलोरी ही कंज्यूम कर पाएंगे। इसके अलावा खीरे में लगभग 95% तक पानी होता है और फाइबर भी अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है, जिससे कि काफ़ी समय तक पेट भरा रहता है और ज़्यादा कैलोरी भी नहीं इंटेक कर पाते। बस यही वजह है कि खीरा वेट लूज करने में काफ़ी मददगार होता है। खीरा हमारे शरीर को हाइड्रेट करने का काम करता है। डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी होना गर्मियों में एक आम समस्या है। खीरे में 95% तक पानी होता है, जो कि डिहाइड्रेशन को दूर करता है और शरीर के तापमान को संतुलित बनाए रखने का काम करता है। खीरे में पोटेशियम, मैग्नीशियम, फाइबर काफ़ी अच्छी खासी मात्रा में पाया जाता है। ये सभी न्यूट्रिएंट्स ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में काफ़ी मददगार माने गए हैं। पोटेशियम एक्सेस सोडियम को हमारे शरीर से बाहर निकालकर ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करता है। 100 ग्राम बिना छिले हुए खीरे से हमें लगभग 147 mg potassium मिल जाता है। खीरा हमारी आंखों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। खीरे में पाए जाने वाले Lutein, zeaxanthin हमारी आंखों को सूरज की जो हानिकारक ब्लू लाइट होती है उससे प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। Lutein एंड zeaxanthin हमारी आंखों के इंटरनल सनग्लासेस की तरह काम करते हैं। इसके अलावा खीरे में बीटा कैरोटीन मिलता है, जिसे हमारी बॉडी विटामिन ए में कन्वर्ट कर लेती है। विटामिन ए हमारी आंखों के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद है। खीरे में एस्कॉर्बिक एसिड और कैफिक एसिड होता है। ये दोनों चीजें हड्डियों को मजबूत करने का काम करती हैं। इसके अलावा खीरे में सिलिका नामक तत्व भी मौजूद होता है, जो कि कनेक्टिव टिश्यू को बनने में मदद करता है। लेकिन यह फायदा हमें तभी मिलेगा जब हम खीरे को छिलके के साथ खाएं, क्योंकि खीरे के छिलके में सिलिका मौजूद होती है। खीरा डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए भी काफ़ी अच्छा माना गया है। खीरे का ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम होता है। इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स लगभग 15 के आसपास होता है और इसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी काफ़ी कम होते हैं। खीरा इंसुलिन सिक्रेशन को सही करने का काम करता है और पैनक्रियाज को भी सक्रिय करता है।
खीरा मुंह से आने वाली बदबू को दूर करने में भी काफ़ी कारगर है। अगर मुंह से बदबू आ रही है तो खीरे का टुकड़ा मुंह में रख ले, कुछ देर बाद बदबू आनी कम हो जाएगी। खीरा कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की समस्या को दूर करता है। खीरे में पानी की मात्रा, फाइबर की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है। फाइबर झाड़ू की तरह हमारे इंटेस्टाइन को साफ करने का काम करते हैं। अपने इसी गुण की वजह से खीरा कब्ज से भी निजात दिलाता है। इसके अलावा खीरा हमारी स्किन के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। खीरे में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं। फ्री रेडिकल जैसे टॉक्सिक एलिमेंट से हमारे शरीर की कोशिकाओं को बचाने का काम करते हैं, यानी खीरा हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए काफ़ी फायदेमंद है। इसके अलावा खीरा इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करने में भी सहायक है। खीरे में पाए जाने वाले पोषक तत्व प्रेग्नेंट वुमन के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। वैसे तो प्रेग्नेंट औरत खीरे का सेवन कर सकती है, लेकिन फिर भी बेहतर यही होगा कि एक बार आप अपने डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें। भी ये जान लेते हैं कि खीरा खाने का सही तरीका क्या है। वैसे तो खीरे को आप कई तरीके से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, जैसे कि सलाद, जूस, रायता, लेकिन ज़्यादा बेहतर यही है कि आप खीरे को सलाद के तौर पर या रायता बनाकर इसे कंज्यूम करें, क्योंकि जब आप इसका जूस बनाते हैं तो खीरे के अंदर से जो फाइबर्स होते हैं वो निकल जाते हैं। खीरा खाने का सही समय क्या है? आपने एक कहावत सुनी होगी कि सुबह खीरा हीरा, दोपहर में खीरा हीरा, रात को खीरा जीरा। इसका मतलब है कि खीरे को आप सुबह और दोपहर में बेफिक्र होकर खा सकते हैं, लेकिन रात को खीरे का सेवन ज़्यादा अच्छा नहीं माना गया। ऐसा इसलिए क्योंकि खीरा पचने में भारी होता है और रात में इसे खाने से गैस, इंडाइजेशन की समस्या हो सकती है। खीरा खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे पाचन क्रिया को नुकसान होता है और पीएच लेवल डिस्टर्ब होता है। खीरे में कुकुरबिटासिन, टेट्रासाइक्लिक, टाइटरपिनपाइड नाम के टॉक्सिक कंपाउंड होते हैं, जिसकी वजह से खीरा कड़वा होता है। विशेषज्ञ के अनुसार ये कंपाउंड शरीर में ज़्यादा मात्रा में चले जाएं तो शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए कड़वे खीरे का सेवन करने से बचना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.